बॉलिवर एक्टर अरजन कपूर की अपकमिंग फिल्म इंडियाज मोस्ट वांटेड का टीजर रिलीज हो चुका है ये फिल्म भारत के सबसे खूनखार आतनकवादी उसामा को पकड़ने की कहानी पर आधारत है इस फिल्म में अरजन कपूर लीड रोल में नज़र आएंगे फिल्म में वो प्रभात का रोल निभा रहे हैं जो अकेले बिना हत्यार के आतनकवादी को पकड़ने के ले जाता है फिल्म के टीजर की काफी तारीफ हो रही है अरजन कपूर ने अपने इंस्टाग्राम अकाउन पर भी टीजर शेयर किया है जिस पर कई बॉलिवूड स्टाज ने कमेंट किया है लेकिन इस बीच अरजन की खास दोस्त मलाइका रोरा ने भी उनके पोस्ट पर कमेंट किया टीजर जारी होते ही मलाइका ने अरजन के पोस्ट पर कमेंट किया शांदार अरजन कपूर उनके अलावा रंवीर सिंग, कार्तिक आरियन, अभीशेग बच्चन समय कई और बॉलिवूड स्टाज ने भी टीजर की तारीफ किया फिल्म का टीजर देखने से पता चलता है कि भारत में 2007 से 2013 के बीच हुए धमाको के प्रमुक आरोपी को बिना किसी हत्यार के पकड़ने की कहानी को इस फिल्म में दर्शाय जाएगा इस फिल्म का निर्देशन राजकुमार गुपता ने किया है ये फिल्म सत्य घटनाओ पर आधारित है फिल्म का ट्रेलर भारत में हुए बम धमाको की बात करते हुए शुरू होता है फिल्म 24 मही 2019 को रिलीज होगी ये रविंदर कौशिक नाम के एक जासूस की सचिकानी है बाकी के ऐसे ही मरणजन जगत की ख़बरों के लिए देखते है नवभारत टूडे नवभारत टूडे की वीडियोस को सबसे पहने देखने के लिए चैनल को करें लाइक, सब्सक्राइब और दोंगेट तो हिट देबल आइक